हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं Shreyans Kothari लेके आया हूं दोस्तों एक प्यारी सी किताब Essential English Grammar। शानदार एक किताब को हम पढ़ रहे हैं दोस्तों, लगातार आपके साथ चल रहे हैं। Essential English Grammar बहुत बेसिक लेवल से इंग्लिश को सुधारती है। मोर देन 100 वीडियोस हम बना चुके हैं, इसका मतलब है मोर देन 100 यूनिट्स कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे 104 और आखिरी यूनिट है 114। तो अब आखिरी डेकेड के अंदर हम प्रवेश कर रहे हैं। चलिए लिए चलते हैं दोस्तों सीधा आपके सामने। प्रेपोजिशंस चल रहा है दोस्तों, 104 नंबर का जो वीडियो है प्रेपोजिशंस को और ज्यादा अच्छे से बता रहा है। मेनली ये पांच, इसमें एक्स्ट्रा एटसेट्रा नहीं लिखा हुआ है, यानी और इत्यादि नहीं लिखा हुआ है। Clearly on, at, by, with और अबाउट को और क्लियरली और अच्छे से और समझाएगा डिटेल में। एक आध समझ लेते हैं हम लोग। चलिए सबसे पहला है दोस्तों ऑन। ध्यान से देखेगा एक एक बात को कि वो क्या कहना चाह रहे हैं हम। पहला कह रहा है ऑन हॉलीडे, यानी छुट्टी पे है। Jane is it at work, भैया वो तो इस हफ्ते काम ही नहीं कर रही है। She is on holiday, भैया छुट्टी पर है। हॉलीडे से पहले ऑन लगाना है, ये पहला नियम है हमारे लिए। टेलीविजन पर अगर कोई कार्यक्रम आप देख रहे हैं तो ऑन टेलीविजन कहते हैं। We watch the news, हमने न्यूज देखी ऑन टेलीविजन, टेलीविजन पर। ऑन द रेडियो, हमने कोई न्यूज सुनी या कोई बात सुनी, listen to the news on the radio. तो आपको ये बात समझनी दोस्तों, टेलीविजन के साथ ऑन, रेडियो के साथ ऑन, फोन के साथ भी on. I spoke to Carol, मेरी मेरी बात हुई है कैरल से on the phone last night, कल रात्रि में फोन पर। ऑन फायर, कोई चीज अगर आग लग जाती है किसी चीज में, ऑन फायर कहते हैं। The house is on fire, भैया आग लग रही है इस घर में, कॉल द फायर ब्रिगेड, भैया अग्निशमन यंत्र जो हमारे बस चलाती है, जो अग्निशमन यंत्र गाड़ियां होती है, उनको कॉल करिए, ऐसा ये कहना चाह रहे हैं। ऑन टाइम, कोई चीज अगर समय पर है, जो भी चीज लेट नहीं हो रही है, समय पर हो रही है, उसे ऑन टाइम कहते हैं। वॉज द ट्रेन लेट, क्या ट्रेन लेट थी? No it was on time, वह समय पर थी। दूसरा आ जाता है ऑन के बाद दोस्तों एट। बहुत ध्यान से देखिएगा एट का प्रयोग कहां करना है, एक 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 बात को अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा दोस्तों। एक तो आया है एट द एज ऑफ 21, यानी एट 21, एट 50 किलोमीटर्स एन आवर, एट 100 डिग्री, मतलब कोई क्वांटिटी बतानी है, एज बतानी है, टेम्परेचर बताना है, भाव बताना है, किलोमीटर बताना है, एवरेज बताना है, एट का प्रयोग करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे Lisa got married at 21, Lisa की शादी कब हुई? 21 की उम्र में। एट द एज ऑफ 21 भी कह सकते हैं, एट 21 भी कह सकते हैं। The car was travelling, travel कर रही थी कार, स्पीड क्या थी? एट 50 किलोमीटर्स एन आवर, भैया 50 किलोमीटर प्रति घंटे से चल रही थी जब एक्सीडेंट हुआ, तब ऐसी स्पीड थी।
वाटर बॉयल्स, भैया वाटर गर्म होता है, पानी उबलता है, कितने पे? एट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, सौ डिग्री सेल्सियस। तो आपने देखा दोस्तों किस तरीके से ऑन का प्रयोग किया हमने हॉलिडे, रेडियो, टेलीविजन के लिए। एट का प्रयोग किया जब आप कोई नंबर, कोई क्वांटिटी की बात कर रहे हैं। आगे बढ़ते आगे और क्या कहना चाह रहे हैं हम दोस्तों, तीसरी चीज जो हम कहना चाह रहे हैं वो है बाय। आप बाय का प्रयोग वैसे करते हैं के द्वारा, बाय यानी के द्वारा। एग्जाम्पल देखिए, बाय कार, कार द्वारा, by bus, by plane, by air, by bike etcetera. आप बस के द्वारा आए हैं, बस से आए हैं, मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट को बता रहे हैं तो बाय लगाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पे, do you like travelling by train, क्या तुम्हें पसंद है ट्रेन से चलना। Jane usually goes to work by bike, Jane जो है यूजुअली यानी आमतौर पे बाइक पर ही जाती है काम करने के लिए। लेकिन अगर पैदल कोई जा रहा है तो बाय नहीं लगाएंगे, फिर ऑन फुट लगाएंगे। She goes to work on foot यानी she walks. अगर कोई पैदल पैदल जा रहा है, बाय फुट मत कह देना, ऑन फुट एक फ्रेज है जो याद रखना है, जिसको हम पैदल कहते हैं, वॉकिंग वॉकिंग कहते हैं, पहिया पहिया चलना कहते हैं। चलिए दोस्तों, a book by a person, a painting by a person, a piece of music by a person. जैसे have you read any book, क्या तुमने कोई भी किताब पढ़ी है? बाय चार्ल्स डिकेंस, बहुत बड़े ऑथर हुए हैं ये। Who is that painting by, ये पेंटिंग किसने लिखी है? पिकासो के द्वारा है। बाय आफ्टर द पैसिव, ये ध्यान रखना, एक और पैसिव वॉइस हमने पढ़ा था यूनिट नंबर 21 में, I was bitten by a dog. तो जब कोई आ, के द्वारा यानी कि पैसिव वॉइस में भी हम बाय लगाते हैं, से यानी कौन से मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट के लिए बाय लगाते हैं, ऑथर आदि के नाम के आगे भी बाय लगाते हैं। बाय हमने देखा, ऑन हमने देखा, एट हमने देखा। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, दो और प्रीपोजिशंस हम देखेंगे, एक तो विद और विदाउट और एक है अबाउट। दोनों चीजें देख, विद और विदाउट, विद यानी के साथ, विदाउट यानी के बिना। Did you stay at hotel और विद फ्रेंड्स, क्या तुम होटल में रहे या अपने दोस्तों के साथ रहे? विद यानी के साथ। वेट फॉर मी, अरे भाई मेरे लिए रुको। Please don't go without me, मेरे बिना मत जाओ। विदाउट मी, मेरे बिना। Do you like your coffee with और विदाउट मिल्क, तुम्हें जो कॉफी चाहिए मिल्क के साथ चाहिए, मिल्क के बिना चाहिए, ये बता दो भाई। आई कट द पेपर, मैं पेपर काटता हूं with a pair of scissors. कोई आप औजार का प्रयोग कर रहे हैं, हथियार का प्रयोग कर रहे हैं, कोई चीज टूल के रूप में ले रहे हैं, आप बाय नहीं लगाएंगे, विद लगाएंगे। वापस सुनिए, बाय नहीं लगाएंगे, विद लगाएंगे। उसके अलावा a man with a beard, आप देख सकते हैं दाढ़ी है, मेरे भी थोड़ी थोड़ी है। A man, a woman with glasses मेरे पास भी है। तो यहां पे विद यानी के साथ, मतलब वो उसके पहनावा है या उसके है। A man with a beard, a woman with glasses etcetera. Do you know that man with the beard, क्या तुम उसको जानती हो, जानते हो जो आदमी दाढ़ी में है।
I would like to have a house with a big garden, मेरे को तो वैसा घर चाहिए जो एक बिग गार्डन के साथ हो, यानी जिसमें एक बिग गार्डन हो। तो यहां हमने विद और विदाउट को अच्छे समझा। आखिरी चीज बाकी थी दोस्तों अबाउट को, वो भी पढ़ लेते हैं, हमारा यूनिट समाप्त हो जाएगा। लेकिन इससे भी इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, यूनिट समाप्त हो चाहे ना हो, पढ़े नहीं पढ़े, पढ़ना है बहुत जरूरी है, लेकिन एक्सरसाइज के बिना ये बेकार है। बहुत जरूरी बात बता रहा हूं दोस्तों, एक्सरसाइज जरूर करिए। मैं बहुत सारे विद्यार्थियों को देख पा रहा हूं एक्सरसाइज नहीं करते हैं वो। अरे जब एक्सरसाइज नहीं करोगे तो एक्चुअली मेहनत जो आपने पढ़ने में लगा दी है, इतनी बढ़िया एक्सरसाइज है। और इस बुक की खासियत है एक्सरसाइज, एक ही तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस हो जाते हैं तो दिमाग में जो कॉन्सेप्ट है वो एकदम क्लियर हो जाता है। Talk, speak, think, hear, know, about. About यानी के बारे में। के बारे में का मतलब क्या है? सम पीपल, कुछ लोग, talk about their work all the time, वो अपने ही कार्य के बारे में बोलते रहते हैं। I don't know much about cars, मुझे कार के बारे में ज्यादा नहीं पता। के बारे में, about. A book, a question, a program about, इसके बारे में। Did you see the program about computers on TV last night? अरे भैया लास्ट नाइट पे जो कंप्यूटर के बारे में एक प्रोग्राम आया था वो तुमने देखा था। जब ये बुक बनी होगी उस समय कंप्यूटर बड़ा ही क्रेज रहा होगा, है ना। चलिए यहां हमारी एक्सरसाइज समाप्त हो जाती है, सॉरी हमारी चैप्टर समाप्त हो जाती है। एक्सरसाइज शुरू करते हैं दोस्तों, बहुत ही सिंपल तरीके से। ऑन का प्रयोग करना है इनके साथ में, हॉलिडे, फोन वगैरह वगैरह वगैरह। We listen to the news, आप न्यूज सुनेंगे कहां पे? रेडियो पे सुनेंगे, सीधी सी बात है ना। Please don't be late, late मत होना, try to be here on time, समय पर आना है तुम्हें, समय पर आना है, लेट नहीं होना है, इसी को तो ऑन टाइम कहते हैं। I won't be here next week, मैं तो भैया यहां नहीं हूं, कहां जा रहा हूं? I am going on holiday, मैं तो जा रहा हूं छुट्टी है भैया, तुमको आना है तो आओ। Did you see Linda, तुमने लिंडा को देखा है? No, but I talk to her on the phone, मेरी बात जरूर हुई थी यार फोन पे, अब वो कहाँ है I don't know, मुझे नहीं पता भाई। What is dash this evening, अब कुछ बचा ही नहीं है, टेलीविजन पे ही पूछ लो भैया, शाम को टीवी पे क्या आ रही है देख लेंगे, क्योंकि सास भी कभी बहू थी। चलिए तो यहां हमारा चैप्टर समाप्त हो जाता है, एक्सरसाइज फर्स्ट समाप्त हो जाती है। एक्सरसाइज टू अगेन पिक्चर के फॉर्मेट में है, बहुत आराम से देखना। आई कट द पेपर, मैं पेपर को काटता हूं with a pair of scissors. Pair of scissors दोस्तों बहुत जरूरी है ध्यान रखना, कैंची यानी सिजर्स हमेशा प्लूरल होता है और पेयर ऑफ सिजर्स का प्रयोग किया जाता है।
She usually goes to work, वह वर्क करने जाती है बाय कार। आप देख सकते हैं बहुत सारी कारें हैं, इसकी भी एक कार है, कार के द्वारा, कार से, यानी बाय कार आ जाएगा। Who is the women, वो वाली वुमेन कौन है जिसके छोटे छोटे बाल हैं? इन सभी लड़कियों के तो बड़े बड़े बाल हैं। विद शॉर्ट हेयर, अगर आपको याद हो, जैसे विद अ बियर्ड किया था, विद शॉर्ट हेयर। दोस्तों इसीलिए तो मुझे प्यार है, प्रेम है इसके एक्सरसाइज से, बड़े ही बेहतरीन तरीके से समझा देता है जो आपने पढ़ा है। They are talking about the weather. अरे भैया वेदर सनी है, सर्दी लग रही है, ठंडा है, जो भी है, अबाउट द वेदर के बारे में। The car is dash fire, आग लग गई है भैया, आपको याद होगा ऑन फायर एक फ्रेज पढ़ा था, तो ऑन फायर लगाने के लिए हम लगाते हैं, फायर से पहले ऑन लगाते हैं। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। She is listening some music by Mozart. आप देख सकते हैं मोजार्ट की एक सीढ़ी पड़ी है, कोई इंसान का नाम होगा, कोई बहुत बड़ा, बहुत बड़ा सिंगर होगा, कुछ भी हो सकता है, बाय मोजार्ट। आप देख सकते हैं टेम्पर, इसमें स्पीड दे रखी है और स्पीड के लिए आपको याद होगा एट लगाया था। The plane is flying at 600 miles an hour, 600 miles पे चल रही है कौन? Train, plane. ये तो भैया इनके फोटो से ही पता चल जाता है कि ऑन हॉलीडे लगाना है, मुझे इससे ज्यादा कुछ लगाना ही नहीं है। इनकी हुलिये से पता चल गया कि भैया ये ऑन हॉलीडे है। Do you know the man with sunglasses, ये जिसके काला काला चश्मा पहनिया है, क्या उसको जानते हो? With the sunglasses. He is reading a book on grammar, grammar की बुक पढ़ रहा है, किसके द्वारा? बाय वेरा पी बुल। क्या ये बात समझ आ रही है? मुझे लगता है यहाँ ऑन से बेटर है अबाउट लगा देना चाहिए ग्रामर के बारे में, है ना। चलिए आखिरी एक्सरसाइज आ गई दोस्तों, जितने सारे प्रीपोजिशन एक्सेट्रा के साथ पढ़ लिए हैं वो सब लगाने हैं। टेनिस में you hit the ball by, by मत लगा देना गलती से भी, गलती से भी नहीं लगाना है। विद रैकेट, मैंने कहा था औजार, हथियार, कोई चीज का प्रयोग कर रहे हो तो विद का प्रयोग करेंगे। इट इज कोल्ड टुडे, बहुत सर्दी है। Don't go out without a coat, भैया कोट के बिना तो मत जाना, बहुत ही सर्दी है बाहर। हैमलेट, ओथेलो और मैकबेथ, ये सारी जो चीजें हैं आर प्लेज किसके द्वारा लिखे गए हैं? बाय के द्वारा, बाय विलियम शेक्सपियर हो जाएगा। Do you know anything about computers, मैंने कहा आपको कि भैया जब ये किताब होगी कंप्यूटर नया नया रहा होगा, कंप्यूटर्स के बारे में क्या आप तुम कुछ जानते हो? Do you know anything about computers? My grandmother, मेरी दादी जो हैं, died at the age of 98, उनठानवे, 98 की उम्र पर, at, at the age of या एट 98, दोनों हमने पढ़े थे दोस्तों। जो पढ़ा है वही अप्लाई करना है, नया कुछ भी लगाना नहीं है।
How long does it take, कितना समय लगता है न्यूयॉर्क से लॉस एंजलिस बाय प्लेन। अरे भैया प्लेन से उड़ के जाओगे तो कितना समय लगता है, ये कहना चाह रहा है। चलिए आगे बढ़ें दोस्तों। I did not go to the football match, मैं तो फुटबॉल मैच नहीं गया, बट I watch it, कहाँ देखा? ऑन टेलीविजन, टीवी पर देख लिया था मैंने। My house is one with the red door, आपको याद होगा कोई चीज distinction, with the sunglasses, with the beard, with the glasses, with the garden, with the red door, जो भी है विद का प्रयोग करना है। These trains are very fast, बहुत तेज चलती हैं। They can travel at a very high speed. Speed अगर लिखी होती तो भी एट लगाते, स्पीड का नाम लिखा है तो भी हमने एट लगा दिया। I don't use my car very often, मैं तो भैया ज्यादा कार यूज लेता नहीं हूं। I prefer to go by bike, bike से जाना प्रेफर करता हूं, बाय बाइक हो गया। Can you give me some information, क्या तुम इंफॉर्मेशन कुछ दे सकते हो किसके बारे में? अबाउट होटल्स के बारे में, इन दिस टाउन, इस कस्बे में जो होटल्स हैं के बारे में क्या मुझे कुछ सूचना इंफॉर्मेशन प्रदान कर सकते हैं आप? I was arrested by two policeman, दो पुलिस वालों ने पकड़ लिया था और मुझे पुलिस स्टेशन ले गए थे। मेरे, मेरी, मेरी बात नहीं है, ये तो ऑथर कह रहा है भाई, ध्यान रखना। What the buses here are very good, bus तो बहुत अच्छी है। They are nearly always on time, buses एकदम समय पर होती हैं, लेट नहीं होती हैं। जो चीज समय पर होती है उसके लिए क्या लगाते हैं? On time. What would you like to drink, तुम क्या पीना चाहोगे? विद योर मील, तुम्हारे मील के साथ, के साथ, with your meal. We travelled from Paris, Paris से मॉस्को तक गए, कहां से? बाय ट्रेन, ट्रेन से होकर गए भैया। यात्रा का जो संसाधन है, जो मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट है, वहां बाय लगाते हैं। One of the most famous paintings, एक बहुत ही फेमस पेंटिंग्स हैं जो वर्ल्ड में है, मोनालिसा है, किसके द्वारा है? By Leonardo da Vinci, Caprio नहीं विंसी। तो यहां हमारा एक और यूनिट बड़े प्यार से, बड़े आराम से एक एक चीज को समझते हुए समाप्त हो जाता है। यहां लेते हैं एक अल्प विराम, अगले वीडियो में 105 नंबर आएगा। जब तक आप हमारे इसी चैनल के दूसरे वीडियोस को देखिए, देखते रहिए, हमारे साथ बने रहिए आपके इस प्यारे चैनल पे जिसका नाम है Digital Tyari। धन्यवाद।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.